इगल को सबसे ज़ादा खतरनाक जीव माना गया है क्योंकि वो जल में भी शिकार करता है थल पे भी शिकार करता है और वायू का तो वो राजा है और इसलिए इगल से कोई भी लड़ना नहीं चाता पर ऐसे में हैरानी की बात ये है अपने जो कववे होते हैं शिडियों के जुण्ड में जाकर उनका शिकार कर लेता है अपनी तेज आखों से गहरे समुंदर के अंदर देखकर सांप के उपर आने पर उसको पकड़ लेता है और तो और बकरी के बच्चे तक को उठा के लिए जाता है तो इगल इनके उपर हमला नहीं करता बल्कि और उच्चा ये तक उड़ता है और कववे इगल का पीछा करते हैं इगल कववें को उच्चे आसमान में जाता है जहां पर ऑक्सिजन कम होती है वहाँ पर कववे अपने आप गिर के ठेर हो जाते हैं तो भाईया अपनी उड़ान पर ध्यान दो कववे गिर ही जाएंगे